नमस्कार, मैं हूं आपके साथ सृष्टि। स्वागत है आपका Navodaya Times में। दिल्ली के ghazipur में बना कूड़े का पहाड़ लोगों के लिए मुसीबत बन चुका है। ghazipur landfill site से तकरीबन 700 ट्रक कूड़ा डेली डंप किया जा रहा है, लेकिन बहुत जल्द दिल्ली वाले इस कूड़े के पहाड़ से निजात पा लेंगे। दरअसल एमसीडी ने इस कूड़े के पहाड़ को हटाने के लिए पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत की है, जिसका उद्घाटन पूर्वी दिल्ली के सांसद gautam gambhir ने नारियल फोड़कर किया। एमसीडी का दावा है कि 2 साल में इस कूड़े की पहाड़ की ऊंचाई बिल्कुल भी नहीं बढ़ी है। आइए जानते हैं कि कैसे पायलट प्रोजेक्ट के तहत एमसीडी इस कूड़े के पहाड़ को खत्म करेगी। दिल्ली के ghazipur में बढ़ते कूड़े के पहाड़ को रोकने के लिए करीब 1 महीने पहले पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर bio mining of legacy waste शुरू किया गया था, जिसके तहत सेग्रीगेशन प्लांट को बतौर ट्रायल करीब 3 दिनों से चलाया जा रहा है, जिसको जुगाड़ का नाम दिया गया है। यह जुगाड़ 640 मीट्रिक टन कूड़ा हर रोज सेग्रीगेट कर रहा है। अगर यह मशीन हर रोज इसी तरह से कूड़े को अलग करे तो पूरे कूड़े को खत्म करने में करीबन 12 साल का वक्त लग सकता है। लेकिन एमसीडी इस बात पर सोच रही है कि कूड़े का ढेर 4 से 5 सालों में कैसे खत्म किया जाए। इस पायलट प्रोजेक्ट को एनालिसिस किया जा रहा है। अगर सब ऐसा ही चलता रहा तो जल्द ही मशीनों की संख्या बढ़ा दी जाएगी। कूड़े के पहाड़ को लेकर पूर्वी दिल्ली के सांसद gautam gambhir ने कहा कि ghazipur landfill site पर निरंतर बढ़ता हुआ कूड़े का पहाड़ बहुत गंभीर विषय है, जिसके अस्थायी समाधान के लिए पूर्वी दिल्ली नगर निगम के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। उम्मीद है कि आधुनिक तकनीक पर आधारित यह मशीन इस विकराल समस्या का निश्चित रूप से अस्थायी समाधान करेगी।
तो पायलट प्रोजेक्ट है, लेकिन एक ऐतिहासिक स्टेप है ये कि जैसे मैंने बोला था कि हमारा जो पहला विजन डॉक्यूमेंट में बोला था कि हमारे को ghazipur का सोल्यूशन ढूंढना है, तो एक अच्छा स्टेप लिया गया है और कोशिश करेंगे कि ये अगर सक्सेसफुल होता है तो इससे बड़ा प्लांट लगाएंगे जिससे कि ghazipur का कोई सोल्यूशन निकले। देखिए, एक साल में तो ख़त्म होने वाला है नहीं, ये स्लो प्रोसेस होने वाला है। जितना यहाँ पर आप कूड़ा देख रहे हो, एशिया का सबसे बड़ा landfill है, लेकिन सबसे अच्छी चीज़ ये है कि एक बहुत ऐतिहासिक स्टेप है। तो मैं कंग्रेचुलेट करना चाहूँगा संदीप कपूर जी को, कंचन महेश्वरी जी को, EDMC को, जिस तरीके से इन्होंने मिलकर ये स्टेप उठाया।
आपको बता दें कि इस कूड़े के पहाड़ को हटाना इतना भी आसान नहीं है, क्योंकि इसमें 3 प्रकार का कूड़ा होता है: प्लास्टिक, पॉलिथीन बैग और कागज के टुकड़े, जिनको अलग करके बिजली पैदा करने के काम में लिया जाता है। वहीं दूसरा garbage यानी घरों का कूड़ा, जिसमें सब्जी, फल और उनके छिलके जैसे ऑर्गेनिक मटेरियल होते हैं, जिन्हें डिकम्पोज किया जा सकता है। तीसरा बिल्डिंग मटेरियल, जिसमें ईंट, पत्थर शामिल है, इसका इस्तेमाल सड़क बनाने में किया जा सकता है।
मटेरियल निकल रहा है, एक तो मिट्टी और एक पत्थर और एक प्लास्टिक। तो जैसे मिट्टी निकल रही है तो इस पे अभी टेस्टिंग हो रही है कि इसको हम कहाँ यूज़ करते हैं, सड़क बनाने में या खाद के रूप में इसको यूज़ किया जाएगा। और एक जो पत्थर निकल रहे हैं इसको बिल्डिंग बनाने में यूज़ करेंगे, और प्लास्टिक है उसको फ्यूल बनाकर उसको या तो डीजल बनाएंगे या फिर देखते हैं कि और क्या उससे बन सकता है।
पर्यावरण को देखते हुए पूर्वी दिल्ली नगर निगम ने पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत तो कर दी है, लेकिन देखते हैं कि दिल्ली वालों के लिए इस मुसीबत के पहाड़ को कब तक खत्म किया जाता है। फिलहाल के लिए सिर्फ इतना ही। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Navodaya Times.